हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे Green Kitchen में स्वागत है। Please don't forget to subscribe our channel and click on to the bell icon for latest video updates. की रेसिपी है paneer masala recipe. तो इसके लिए हमने लिया है ingredients दही, tomato puree, प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, salt, गरम मसाला, ज़ीरा, Coriander powder और रोस्टेड cumin seeds powder, हरी मिर्च, दालचीनी, लौंग। तो चलिए यहाँ पे हमने एक कढ़ाई लिया है और 200 ग्राम paneer लिया है और ऐड किया है हाफ टीस्पून ऑफ salt. ये paneer जो है हमने घर पर बनाया है तो ये फ्रेश और टेस्टी रहेगा। अब हम ऐड करें हैं लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून। अब हम ऐड कर रहे हैं हल्दी पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच। अब इन सभी paneer क्यूब्स को हम अच्छे से टॉस कर लेंगे, या आप स्पून की मदद से भी इस तरह कर सकते हैं। तो चलिए हमारे paneer जो है अच्छे से रेडी है। तो चलिए हमने कढ़ाई ली है और स्टोव पर रखकर थोड़ा सा oil फ्राई करने के लिए लिया है और जो हमने paneer क्यूब्स को मसालों में टॉस किया है उन paneer को जो है हम इस oil में फ्राई करेंगे। paneer को फ्राई करते वक्त आप थोड़ा oil अच्छे से हीट कर लीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ हमारा paneer जो है अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। तो चलिए एक प्लेट में ले लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे paneer क्यूब्स। तो चलिए दूसरी तरफ हमने एक कढ़ाई ली है और ऐड किया है बेसन का आटा, यानी कि बेसन फ्लोर या gram flour. हमने तीन छोटी चम्मच लिए हैं और इसे अच्छे से दो मिनट तक भून लेंगे। आप देख सकते हैं दो मिनट के बाद हमारा बेसन का आटा जो है इस तरह दिखने लगेगा। तो चलिए इसे साइड रख लेंगे और फिर से वही कढ़ाई लेकर ऐड करेंगे तेल। दो बड़े चम्मच हमने लिया है।
तो चलिए हमारा oil जो है अच्छे से हीट हो चुका है। अब हम ले लेंगे चॉप्ड Onion, ये इसे अच्छे से स्टिर कर लेंगे और साइड में थोड़ी सी स्पेस बनाकर उसमें ज़ीरा एक छोटी चम्मच ले लेंगे और ज़ीरा को थोड़ा सा स्प्लिट होने तक रुकेंगे। ज़ीरा जो है अच्छे से भून चुकी है, तो चलिए इन्हें जो है Onion में मिला देंगे। आप देख सकते हैं Onion जो है अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। तो चलिए हम ऐड करेंगे दालचीनी और लौंग 2 pieces. अब हम ऐड करेंगे हरी मिर्च 2 हमने कट करके रखा था। तो चलिए इन सभी को अच्छे से स्टिर कर लेंगे। अब हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक छोटी चम्मच। अब इन सबको जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पेस्ट में जो कच्ची स्मेल रहती है उसे गायब होने तक अच्छे से कुक कर लेंगे। तो चलिए अब हम ऐड करेंगे cumin seeds powder और Coriander powder आधी छोटी चम्मच दो मिलाकर। अब इन सभी मसालों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ऐड करेंगे tomato puree. एक बड़े टमाटर को हमने ग्राइंड कर लिया था। तो चलिए इसे अच्छे से पाँच मिनट तक भून लेंगे। पाँच मिनट के बाद हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच और हल्दी एक चौथाई छोटी चम्मच और salt एज पर टेस्ट। यानी कि ऑलरेडी हमने paneer में salt लिया है तो देख समझ कर ही आप salt का इस्तेमाल कीजिए। तो इसे अच्छे से तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। अब हम ऐड करेंगे Garam masala एक चौथाई छोटी चम्मच। अब हम ऐड करेंगे दही दो बड़े चम्मच। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, दही डालने के बाद हम लिड कवर करके पाँच से नौ मिनट तक कुक करेंगे ताकि हमारे मसाले जो है अच्छे से कुक हो जाएं। आप देख सकते हैं हमारा मसाले जो है कढ़ाई को स्टिक ना हो रहे हैं, तो इसी कंसिस्टेंसी को आप मेंटेन कीजिए। अब हम ऐड करेंगे भुना हुआ बेसन का आटा जो हमने पहले भून लिया था, तीन छोटी चम्मच।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक मीडियम साइज़ ग्लास पानी लिया है हमने और इस मसाले में ऐड कर रहे हैं। तो फिर से लिड लगाएंगे और दो मिनट तक कुक करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम जो हमने paneer को फ्राई किया हुआ था इन मसालों में डाल देंगे और गार्निश करेंगे थोड़ी हरा धनिया पत्ती के साथ। तो चलिए थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और लिड लगा देंगे और दो से तीन मिनट तक कुक होने देंगे। आप देख सकते हैं हमारी paneer masala जो है अच्छे से रेडी होके तैयार है। तो चलिए स्टव ऑफ कर देंगे। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर क्लिक कीजिए, like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए। फिर हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए stay tune. Thanks for watching.